दे एक्सपेरिमेंट फिल्म की कहानी दो एलिफेंट्स की इमेज से शुरू होती है जहां नेज्टर सेलेक्शन लिखा हुआ होता है और फिर कुछ इंसेक्स का एक दूसरे पर अटेक दिखाया जाता है जिसमें पानी में और खुश्की में रहने वाले जानवर भी शामिल हो होती है और नौम और कफरंस और पीसवर्ट के बैनर्स पकड़े हुए होते हैं ट्रैविस भी इस प्रोसेशन में होता है और एक आदमी से बातें कर रहा होता है ट्रैविस ने जो साइन बोर्ड पकड़ा रखा होता है उसके ओपर लिखा होता है ब्रिंग देम होम इसे हो लड़की से पूछती है क्या तुम ठीक हो इसके बाद चरईविस की इस लड़की से दोस्ती हो जाती है और बात चीए चुरू र गयरता है वो इसे बताती है कि वो इंडिया जा रही है ट्राविस लेंसे एक अड्वेडरेस्मेंट देखता है जिसमें बहेविर्ल एक्स पर डे है ट्रैविस इंटर्वियू के लिए जाता है और पास इसके पास एक आदमी आकर बैठ जाता है जिसका नाम बैरिस होता है ट्रैविस आदमी को देखर स्मार्ट मैन कहता है और वो स्मार्ट मैन इसको कहता है कि हम स्ट्रेंजर्जर्स हैं थोड़ी तेर में एक प्राम environment में provide की जाएंगी और ये actual experiment होगा उसके बाद कुछ सब्जेक्स को civil rights से महरूम रखा जाएगा उसके बाद वो सब को कहता है चलें टेस्स लेते हैं ट्रैविस और इसके साथ दूसरे मिम्रांस के सामने different किसम के questions को पोस किया जाता है जैसे कि ट्रैविस के सामने वोयलेंस का word लिया जाता है और वो no कहता है उसके बाद religion का नाम लिया जाता है तो वो no कैद कहता है इस पर scientist कहता है ये तो एक ब्रोज एरिया है इसी तरह ट्रैविस और बैरिस से कुछ को संस और भी पूझे जाते हैं और इसके बाद ट्रैविस को एक रूम में बिठा दिया जाता है वहाँ एक बड़ी सी सक्रीन होती है जिस पर वायलेंस स्क्रीन सीन्स दिखाये जाते है इसके बाद ट्रैविस कुछ वक्त अपनी दोस के साथ गुजारने के बाद नेक्स टे उसी जगा पर दुबारा पहुंच जाता है वहाँ बैरिस को भी देखता है और बैरिस उसे देखकर कहता है कि मुझे तुम्हें देखकर खुशी हुई है इन सब में से ज़्यादा तर लोग जॉबलेस होते हैं और परिशानी का शिकार होते हैं और वो इस चीज़ को मानते हैं उन से प्राइमरी साइंटिस दुबारा कम्यूनिकेट करता है इसके बारे में बताता है कि आने वाले दो वीक्स में आप सब के लिए तजर्बात है फिर कहता है कि जैसा में ने आपको पहले बताया है कि मैं आप में से कुछ लोगों के पास सीवल राइट्स ले लूँगा और अगर आप अभी चोड़ना चाहते हैं तो ये आपके पास आखरी चैंस है फिर पूरा स्टाफ एक दूसरे की तरफ देखता है और हां में सर हिलाता है इसके बार लीडर गुड कहता है और फिर कहता है कि आपकी सेफटी आपकी नंबर वन प्रियरिटी होगी और आपकी दरफ से कोई वायलन्स हुआ तो एक्सपेरिमेंट फोरन टर्मिनेट कर दिया जाएगा फिर लीडर सब का नाम बोलता है और नाम लिये जाने वाला परसन खड़ा हो जाता है और एक अलग गुरूप बन जाता है जबके बैठे हुए लोगों को एक अलग लाइन को फॉलो करने का कहा जाता है इसी तरह वो साइनिटिस्ट गुड लग जिन्टल मैन कह कर चला जाता है बैरिस की टीम को इंस्ट्रक्शन्स दी जाती है जबके बैरिस की टीम गार्ड टीम होती है और फिर बताया जाता है कि उनको तीन वक्ता खाना मिलेगा और खाने के बाद इनको अपनी प्लेयर्स को साफ करना होगा 30 मिनट की इनके पास recreational timing होगी जिसमें वो अपनी recreation कर सकते हैं इसके लावा और भी rules बताया जाते हैं साथ में इस warning के साथ जिसने rules ये तोड़ दिये तो उसको punish किया जाएगा और ये भी बताया जाता है कि experiment किसी इंडिविजियों से related नहीं है अगर किसी ने एक ने भी rules तोड़ा तो ये सब पर लागू होगा और अगर 30 मिनट की अंदर disciplinary action नहीं लिया गया पूरे staff में से जो कि group members हैं अगर फेल हो गए तो foreign red light जल जाएगी और experiment को खतम कर दिया जाएगा फिर scientist कहता है अब मैं तुम्हें 2 weeks के बाद मिलूँगा फिर bearis के group में से एक members अपको बताता है कि अपने कपड़े अपने दिये के numbers के मताबिक पहन ले और जो भी cell assignments दी कहीं हैं वो इनके cell के साथ attack कर दी जाएंगी फिर सब अपनी अपनी cells में move करते हैं और वहां camera's भी लगे होते हैं जिसको Travis देखता है Travis के जो partner होते हैं बैंजी और निक्स होते हैं कि इसके prisoner mates होते हैं इसके बाद अगले सीन में basketball खेलने का time आ जाता है अब prisoners basketball खेल रहे होते हैं कि एक prisoner basketball guard को मार देता है और इसके होन पर लगने की वज़ा से इसके होन से खून बहना शुरू हो जाता है लेकिन guard जूल के तहर कोई reaction नहीं दिखा सकता और इसे कहता है कि 30 minute में disciplinary action हम ले सकते हैं वो अपने fellow से बात करता है लेकिन वो नहीं लेते फिर guards का एक member इस prisoner से जिसमें guard को जखमी किया होता है अराम से 10 push-ups निकालने का कहता है और सब prisoners को भी यही करने का बोला जाता है वो इनकी एक सजा होती है और सब 10 push-ups लेते हैं guards के room में camera's लगे होते हैं जिसमें prisoner की तमाम activities को देख रहे होते हैं इसके इलावा सारे prisoners को guards खाना सर्फ करते हैं क्योंकि यह अब second day होता है इसमें एक चीज़ prisoners को बहुत एक पसंद नहीं आती लेकिन rule के मताबिक food plates को साफ करना जरूरी होता है ट्रावेस अपने कुछ prisoners के साथ अपनी plate साफ नहीं करता और guards को जब force करता है तो वो अपनी plate को guard के हाथ पर उलट देता है और कहता है कि यह देखो मैंने plate को साफ कर दिया guard का लीटर अवास लिखाता है कि इन्हें और push up करने होंगे इस पर एक prisoner एक खाने वाली चीज़ उठा कर उसके मूँ पर मार देता है जिससे कहता है कि यह लो यह कर दिया मैंने push जो वही guard इन पर एक चीज़ खाने वाली मारता है इसके बाद bearis एक planning करता है कि हमें prisoner's को humiliate करना होगा क्योंकि उन्होंने ऐसा किया यह कहकर वो prisoner's के cell में एक fire extinguisher स्प्रे कर देता है और फिर ट्रैविस को bearis handcuffs से prisoner's cell से एक door के साथ lock कर देता है क्योंकि उसने ट्रैविस से बदला लेना होता है ट्रैविस के बोलने पर bearis इसे shut up बोलता है फिर उन्ची आवास में कहता है कोई ऐसा incident दुबारा नहीं होना चाहिए और सब को समझा देता है फिर जोर से आवास लगाता है क्या सब समझ गए हैं तो सब यह सर की जवाब देते हैं फिर bearis मेरे के सामने जाता है और अपने आप को देखर मुस्कुराता है दूसी तरफ ट्रैविस परिशान और खुसे की हालत में होता है अब प्रिसनर की आवास आती है अब इसको प्रिसनर की आवास आती है जो कि इसका प्रिसनर मेट होता है कि वो कहता है कि मेरा blur sugar low हो गया है जो वो guards को ये बताता है तो guards इसे चुप रहने का बोलते है ट्राइल के तीसरे दिन बैरिस सब prisoner से communicate करता है और कहता है कि अब 11 दिन रह गए है हमें ऐसा act करना चाहिए कि हर कोई खुशी-खुशी अपने घर जाए फिर पूछता है कि prisoner number 61 कहा है जब बैरिस अंदर दूसरे guard के साथ जाता है तो वो prisoners बिमार होता है जिसका नम Benji होता है और अपने बिस्तर पर लेटा हुआ होता है बैरिस से उटने का कहता है लेकिन ट्रैविस इसकी हमायत कर देता है और इसकी बिमारी का बताता है लेकिन guard ये नहीं समझता है और कहता है कि rules rules होते है ट्रैविस कहता है कि अगर कुछ ऐसा हुआ तो experiment over हो जाएगा अगर हमने एक दुसरे को हाम पहुंचाया फिर guard अवाज लगाता है कि अपने cells में दुबारा वापस चले जाएं और सबको बंद कर दिया जाता है अब ट्रैविस बहुत परिशानी की हालत में cell के सब लॉक्ड होता है और इसको अपनी दोस्त को imagine करने लगता है फिर अपने prisoner मेट से भी बात करता है दूसरे तरफ guards बात कर रहे होते हैं अगर कोई हर्ट हुआ तो experiment over हो जाएगा और हमें pay भी नहीं किया जाएगा इसलिए ये बेहतर है कि दूसरे तरीके से इस चीज़ को resolve किया जाए इसे तरह बेरिस एक और planning करता है वो चुके से ट्रैविस से बदला लेने के लिए ट्रैविस को बहुत जाएगा जाता है जब ट्रैविस अपने सेल में वापस आता है उससे पूछा जाता है कि उसके साथ क्या हुआ लेकिन वो खामोश रहता है बैन जी जो था वो जो बिमार था उसको ट्रीट नहीं करवाया जाता और ना ही खाने के लिए दिया जाता है क्योंकि वो अपने बिस्तर से नहीं उड़ सकता ट्रैविस चुपके से ब्रैट को स्टील करता है और उसके पास लिजा कर उसको खाने के लिए दे देता है रात का वक्त होता है कि गार्ड में से एक मेंबर जो कि इंजस्टिस होता हुआ नहीं देख पा रहा होता हूँ ट्रैविस की मदद के लिए आता है ट्रैविस उसे रिक्वेस्ट करता है कि वो बैंजी का बैग ला दे उसमें से इंजेक्शन और इंसुलीन ला दे और अगर उसे चाहिए तो उसको पैसे भी दे देगा लेकिन वो गार्ड पैसे लेने से इंकार कर देता है और चुपके से उस रूम में जाता है जहां बैग्स रखे होते है वहाँ जाकर बैंजी के बैग को ढूनता है और वहाँ से इंसुलीन और इंजेक्शन लेकर निकलता है जबकि दूसी तरफ बैरिस कैमरास के थुरू सब कुछ देख रहा होता है जल्दी से अपने उसी गार्ड के पास पहुंच जाता है जो ट्रैविस की मदद कर रहा होता है उसको ड्रा धंका कर पूछ लेता है कि उसे ऐसा करने पर किस ने बोला और वो सब कुछ बता देता है इसे तरह बैरिस इंसुलीन और इंजेक्शन लेकर खुद सेल में जाता है और बैंजी की बिस्तर पर रख देता है और ट्रैविस को घूर कर देखता है नेक्स रीम में ट्रैविस को बैरिस लीडर के पास लाया जाता है प्लिविस को वायूलेट साफ करने का कहा जाता है ट्रैविस नहीं मानता और इसे मजबूर किया जाता है कि वो कहे कि I am a prisoner ट्रैविस इसकी बात नहीं मानता और भार में ज़ू बोलता है ट्रैविस को सजा के तोर पर इसका मूर टॉयलेट में डाल दिया जाता है और उसके उपर पानी छोड़ दिया जाता है लेकिन ट्रैविस ये सब सेहने के बाद भी बैरिस को कहता है कि तुम जहन्नों में जाओ लेकिन एक बार आखिर में आकर ट्रैविस हार मान जाता है और कह देता है कि I am a prisoner नेक सीन में ट्रैविस को रोते हुए दिखाया जाता है और बहुत बेबसी की हालत में होता है कैमरे से हर चीज कैप्चर की जा रही होती है दूसी तरफ बैरिस राथ को इस गार्ड को उठाता है जिसने ट्रैविस की मदद करने की कोशिश की होती है और इसको दूसरे जुम में ले जाकर दूसरे गार्ड से वालेंस करूआता है पांचवे दिन इसी गार्ड को परिस्णर के सामने लाया जाता है और इसकी मूँ से जब कपड़ा हटाया जाता है तो इसका मुझ होन से बहरा होता है और वो जख्मी होता है बैरेज इसको Prisoner No. 76 का नाम देता है ट्रैविस सब सुन रहा होता है और अपनी शर्ट उतार कर उससे से समीन पर फैंक देता है और इस तरह ट्रैविस को देखा देखी सारे इसके प्रिजनर्स अपनी शर्ट को नीचे फैंक देते हैं थोड़ी देवाद ट्रैविस आगे भड़ता है और कैमरा की तरफ जाता है और नीचे गिर जाता है बैरेस इसको वायल हिट करता है और बृटलिटी दिखाता है जबके बेंजी इसको बरदाश्ट ना करते हुए बेरिस को हिट कर देता है जैसे ही बेरिस मुड़ता है और बेंजी को जोर से मारता है जिससे बेंजी जमीन पर गिरकर तड़पने लगता है और जखमी हो जाता है अब बेंजी जमीन पर गिरा मोशनलेस होता है ट्रैविस को एक isolated iron box में बंद कर दिया जाता है और इसके अंदर भी एक कैमरा लगा होता है अब गार्स बहुत सथा परिशान हो जाते हैं लेकिन बैरिस अपनी brutality दिखाता रहता है और कहता है कि किसी को पता नहीं चलेगा छटे दिन भी ट्रैविस इस iron box में कैमरा की तरफ देखकर हसता रहता है और दूसरों को यह दिखाता रहता है कि उसको कोई कुछ नहीं हुआ और हमत नहीं हारता और आखिर कार अपने ब्रैसलर की मदद से वो उस iron box को खोलने में कामयाब हो जाता है और आजाद हो जाता है बाहरे निकल कर वो अपने प्रिसनर्स को आजाद करवाता है और गार्ड्स पर हमला करने की कोईशिश जारी रखते है एक प्रिसनर आकर ट्रैविस को एक iron stick पकड़ाता है ताकि वो इस से दूसरे गार्ड्स पर हमला करे कैमरास को देखकर गार्ड्स खबरा जाते है क्योंकि उनको पता चल जाता है कि तमाम प्रिसनर्स आजाद हो गए है इन में से एक गार्ड कहता है कि हमें क्या करना चाहिए जबके बाहरे से एक नाइफ उठा लेता है और कहता है कि हमें त्यार रहना चाहिए सारे प्रिसनर वायलेंटली ग्लास टोर को बीट कर रहे होते हैं इसके बाद दिर्वासा खुल जाता है सारे गार्ड अपनी जान बचा कर भाग जाते हैं जबके बैरिस इनके पीछे पीछे होता है प्रिसनर्स इनके पीछे पागलों की तरह भाग रहे होते हैं इसे वो उनकी जान ले लेंगे और गार्ड से शटर उपर नहीं नहीं होता ताके वो बाहर निकल सकें इतनी देर में प्रिजनर्स वहां असॉल्ट कर देते हैं बैरिस ट्रैविस को नाइफ मारता है जिसे वो आज़ से नाइफ को पकड़ लेता है और बैरिस खोफ से नाइफ को छोड़ देता है इसके बाहर ट्रैविस बैरिस को बहुत बुरे तरीके से मारता है दूसरे प्रिजनर्स दूसरे गार्ड को मार रहे होते हैं इतने देर में रेड लाइट चल जाती है जिसका मतलब होता है कि एक्सपेरिमेंट रूल के मताबिक ओवर हो चुका है अब बिल्डिंग का दर्वाजा खुल जाता है और बाहर का साइट नजर आ जाता है बहुत दिनों बाद परिंदों की आवाजें सुनाई देती हैं और रोशनी दिखती है सब सखमी हालत में आईसा इसता चलने लगते हैं और समीन पर परिशानी की हालत में बाहर जाकर बैट जाते हैं फिर वही बस आती है जिसने इन्हें यहां ड्रॉप किया होता है सब इसमें बैट जाते हैं और अपने अपनी ड्रैसेस को भी वियर कर लेते हैं बस में बैटा हुआ बैरिस अपना चेक हाथ में लिये होता है जिस भी 14,000 डॉलर का होता है लेकिन बैरिस परिशान होता है ट्रैविस को देखता है अब सब को पे कर दिया जाता है क्योंकि वो एक्सपेरिमेंट के पार्टिस्पेंट रहे होते हैं मीडिया में भी न्यूस आ जाती है और जाहिर हो जाती है कि साइकलोजिकल टेस्टिंग थी और तमाम बिहेवरियल एक्सपेरिमेंट टेस्टिफाई हो गए हैं अब ट्रैविस हिंदुस्तान चला जाता है ट्रैविस एक लेकिन अस्दीग बैठा एक औरत को देख रहा होता ह जो कि पानी से अपने बच्चे का मूँ साफ करती है और थोड़ी देर बाद ट्रैविस की दोस्ट पीछे से आ जाती है स्कून से मुस्कुराता है और दोनों मिल जाते है